केज़िवाल इस केस में साथवे आरूपी है जिन्हें सुप्रीम पोर्ट में जमान आती है घर तो उजड़ते हुए हमने देखा है लेकिन पहली बार ऐसा हुआ है कि शिराब एक पार्टी को ही उजार कर रखती है इन सब नेताओं के बीच दो तीन नाम हमीशा से ही चर्चा का केंदर बने रहे या एक आओं कि ट्रेंड में चलते रहे भारत एट नाइन देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूँ काजो नरायन होटो पर शायरी और हातों में जाम है तुम अपनी फिक्र करो यारो हम तो पहले से बदनाम है ये लायन किसने लिखी है इसका तो नहीं पता लेकिन हाँ शराब ने कईयों का घर जरूर उजार दिया है घर तो उजडते हुए हमने देखा है लेकिन पहली बार ऐसा हुआ है कि शराब एक पार्टी को ही उजार कर रखती है ऐसी एक पार्टी हमारे देश में है जो बनने से लेकर दिल्ली और पंजाब में सत्ता में आने तक हमेशा विवादों में रही कभी MCD और LG विवाद तो कभी बिल पास कराने को लेकर विवाद कभी ट्रांसफर तो कभी पोस्टिंग हमेशा से आम आदमी पार्टी का विवादों से नाता रहा है ऐसा ही एक नाता आम आधमी पार्टी का दिल्ली शराब घोटाले से है जो पिशले दो सालों से नहीं तूट रहा दिल्ली शराब घोटालों में कई किरदार सामने आये जिसमें शराब, कारोबारी आपके कई बड़े नेता का नाम सामने आया कई नेता जेल गए तो कई बाहर भी आ गए इन सब नेताओं के बीच दो तीन नाम हमेशा से ही चर्चा का केंदर बने रहे या यह कहों कि ट्रेंड में चलते रहे जिसमें दिल्ली के सिक्षा मंत्री और दिल्ली के सियम अर्विन केजिवाल प्रमुख थे मनीश सोधिया को जेल से बाहर आये महीनों गुजर गए वहीं दिल्ली शराब घोटाला केस में दिल्ली के सियम अर्विन केजिवाल को जमानत भी मिल गई है केजिवाल इस केस में साथवे आरूपी हैं जिनहें सुप्रीम कोर्ट ने जमानत दी है केजिवाल से पहले शराब घोटाला मामले में मनीश सोधिया, संज्य सिंग, केकविता, वीजे नायल, समीर महिंद्रू और अरुन पिललाई को जमानत मिल चकी है तलचस्प बात ये है कि शराब घोटाला मामले में संज्य सिंग को छोड़ कर बाकी के सभी आरूपियों को पिछले 35 दिन के भी तर जमानत मिली है इतना ही नहीं केस में बेल पाने वाले सभी आरूपियों की जमानत का आधार भी एक ही है केस की ट्राइल का शुरू ना हूना दिल्ली शराब घोटाला मामले में अर्विन केज़िवाल को मार्च 2021 में प्रबरतर निदिशालिया ने गिरफतार किया था केज़िवाल पर मनी लॉंडरिंग से जुड़े आरोप में गिरफतार किया गया था आप दिल्ली के पहले मुख्य मंत्री थे जो पद पर रहते वे गिरफतार हुए आपने केज़िवाल की गिरफतारी को राज़ू ते कारवाई बताया था केज़िवाल की गिरफतारी ऐसे वक्त में हुई थी जब आपके टॉप तीन के नेता जेल में बन थे इन में मनीश सोधिया, सतेंदर जेन और संजय सिंग का नाम शामिल है लोगसभा चुनाव के बीच सुप्रीम कोट ने कुछ तिन के लिए केज रिवाल को अंतरिम जमानत जरूर दे लेकिन फिर उन्हें जेल जाना पड़ा जून दोहजार चौबिस में इस पूरे बामली में ईजी की गिरफतारी के खलाफ केज रिवाल को दली हाई कोट से नियामत जमानत मिल गई लेकिन तभी केस में सीबियाई की एंट्री भी हो गई सिसोधिया को फरवरी 2023 में सिसोधिया पर आरोप है कि दिली सरकार में आपकारी विभाग के मंत्री रहते विए इन्होंने ऐसी नीती तियार की जिसे को शराब माफियाओं को फाइदा हुआ आरोप के मताबिक सिसोधिया उनकी पार्टी को इसके एविज में शुराब कम्पनियों से पैसे मिले वही सिसोधिया की तरफ से पेश वरिश वकील अभी शेक मनु सिंग्वी का कहना था कि ये पूरा ही मामला मंगणन्थ है सुप्रीम कोट ने अगर्स दोहजार शौबिस को मनीश सोधिया को जमाना दे दी कोट का कहना था कि मामले में ट्राइल शुरू नहीं हुआ है इसलिए सिसोधिया जमानत के हगदार है सिसोधिया के जमानत बर बहस करते वे सिंग्वी ने कोट को बताया कि अक्टूबर 2023 में एडी और सीबिया ने इस केस की ट्राइल जद ही शुरू करने की बात कही थी लेकिन दस महीने बाद भी केस की ट्राइल शुरू नहीं हुआ सिसोधिया केस पर जमानत देते वे कोट ने बड़ी टिपनी भी की थी कोट का कहना था कि जेल अपवाध है और बेल नियम संजे सिंग आपके राजसभास सांसत संजे सिंग भी दिल्ली शराब घोटाले के मामले में बेल पर आ चुके हैं सिंग को अक्टूबर दो हजार तेईस में प्रवेतरनी दिशालिया ने गिरफतार किया था सिंग पर शराब नीती मामले में साउट कुरूप की कंपनी से दो करोर रुपे लेने का आरोप है इसी साल एपरिल में सिंग को सुप्रीम कोर से जमानत मिली सिंग की जमानत का एड़ी ने विरोत तक नहीं किया था सिंग दिल्ली शराब गोटाले केस में करीब 6 महीने तक जेल में बंद रहे के कविता तिलांगाना की भारते राष्ट समीती के प्रमुक के चंदरशेखर राव की बेटी के कविता भी दिल्ली शराब गोटाले मामने में आरोपी है कविता को मार्श 2023 में गिरफतार किया गया था उन पर पॉलिसी बनवाने के बदले पैसे के लिंदेन में शामिल रहने का आरोप है कविता को 27 अगस 2024 को सुप्रीम कोट ने जमाना दे दी थी विजन आयर नायर को भी इसी महिने की शुरुवात में सुप्रीम कोट से जमानात मेली नायर पर ही शराब गोटाले की साजिश का आरोप है हाला कि केस में ट्रैल शुरू नहीं होने के वज doubling को जमाना दे दी थी नायर के जमानत पर फैसला सुनाते वे आदालत ने कहा था कि किसी भी आरोपी को अंतहीन समय तक के लिए जेल में नहीं रखा जा सकता है समीर महिंद्रू, इंडोस्प्रिच कांपनी के मैनेजिंग डिरेक्टर समीर महिंद्रू भी दिल्ली शराब घोटाले के आरोप में गिरपतार होकर जेल जा चुके है समीर महिंद्रू पर आरोप है कि इनकी कंपनी ने नीती बदलवाने के एविज में पैसे दिये महिंद्रू को सितंबर 2022 में गिरपतार किया गया महिंद्रू भी जेल से बाहर आ चुके है अरुन पिल्लाई बिजनसमेन अरुन पिल्लाई भी दिल्ली शिराब घोटाले के केस में जेज जा चुके है उन पर आरोप है कि विजनायर के साथ मिलकर घोटाले की पूरी साजिश रची थी उन्हें मार्च 2023 में गिरपतार किया गया था पिल्लाई के दो दिन पहले इस केस में जमानत मिली है कोरोना के दौरान नेवंबर 2021 के बाद है जब दिल्ली सरकारे नई आपकारी नीटी शुरू की थी इस नीटी के तहर दिल्ली में शिराब का ठीका प्राइवेट कमपनियों को देने की बाद कही गई जुलाई 2022 में इस नीटी को लेकर बवाल मच गया जिसके बाद LGV के सकसेना ने CBI को जांसौब की CBI ने इस केस में मनी लॉंडरिंग के तहत F.I.R की इस F.I.R के बाद इसमें ED के एंट्री हो गई ED के मताबिक ये शराब गोटाला 100 करोड से जादा का है शराब पॉले से बदलवाने के अवज में आपके सरकार ने साउथ कंपनियों से पैसे लिए वह यह आपका कह रहा है कि पूरी प्रक्रिया पारदोशी तरीके से हुई है और फाइल पर आखरी मुहर्त अथकाली नूपरा जपाल अनिल वेजल ने लगाई थी अब देखना यह है कि इस पूरे मामले पर देखे जमानत तो मिल गई है हर किसी को लेकिन शर्शर्ट जमानत है आगे क्या होता है इस खेल में देखेंगे और आप भी कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आखिर अधिन के जिवाल कुछ जमानत जमिली है इसके बाद आप आदभी पार्टी का किस तरीके से अब हर्याना चुनाव में अज़र नज़र आएगा और साथी साथ दिल्ली में जो वधाल सभा चुनाव होने है उस पर क्या नज़र आएगा फिलाल फिले इतना ही देश अंदुरिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए निउस वर्ल इंडिया कर फिर लोटेंगे भारत तैक नाइन में किसी और मुद्धे पर बात करेंगे धन्यवाद